हेलो स्टूडेंट्स, मैं priya bhambu, government polytechnical college Jhunjhunu से। आज का हमारा टॉपिक है ये इलेक्ट्रिकल थर्ड ईयर कोड 307 पावर सिस्टम सेकंड का टॉपिक रहेगा। आज हम पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ पावर सिस्टम, यानी कि हम ये देखते हैं कि पावर सिस्टम क्या होता है। तो पावर सिस्टम एक सिस्टम होता है जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का उत्पादन होता है और उत्पादन होता हुआ वो हमारे, हम उसका यूटिलाइज़ करते हैं। तो उत्पादन से लेके यूटिलाइज़ तक हम जो पूरा जो सिस्टम होता है उसको हम बोलते हैं पावर सिस्टम। अब हमें ये तो पता है सभी को कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है, ये हमारे कंट्री के डेवलपमेंट के लिए ले लो या फिर हमारे खुद के डेवलपमेंट के लिए बहुत ही असेसनल इंटीग्रेंट्स में एक होती है। हमारी मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक जितनी भी जो दिनचर्या होती है हमारी, उसमें हमें बहुत बार बहुत टाइम पे हमें इलेक्ट्रिसिटी की आवश्यकता होती है। चाहे आप लाइट से ले लो, फैन, लाइट हो गया, गीजर हो गई, प्रेस हो गई, काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर डिपेंड हैं और हम उनके ऊपर डिपेंड हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी हमारी डेली लाइफ के अंदर एक असेसनल इंटीग्रेंट्स होती है। इसलिए हमें, हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को का उत्पादन करते हैं। हम इसके लिए हम इलेक्ट्रिसिटी का उत्पादन करते हैं। अब हम क्या करेंगे, उत्पादन हम कैसे करते हैं, हमारे पास जनरेटिंग स्टेशन होते हैं, यानी कि जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का उत्पादन किया जाता है उनको बोलते हैं जनरेटिंग स्टेशन। इंडिया में हम कॉमनली थ्री टाइप के जनरेटिंग स्टेशन के बारे में हम देखते आए हैं, thermal power plant, hydro power plant and nuclear power plant. इनसे हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करते हैं और जो हमारी वैल्यू होती है वो होती है इलेवन के वी, यानी कि इलेवन के वी की इलेक्ट्रिसिटी को हम जनरेट करते हैं। अब हमें क्या करना होता है, उस जनरेट की हुई इलेक्ट्रिसिटी को हमें हमारे घर तक यूटिलाइज़ करना होगा, यानी कि हम उस जो जनरेटिंग स्टेशन होता है ये हमें पता है ये काफ़ी आउटडोर्स में होते हैं। हमारा जो लोड सेंटर होता है वो काफ़ी दूर होता है, काफ़ी किलोमीटर्स दूर होता है। तो वहाँ से लेके हमारे लोड सेंटर तक इलेक्ट्रिसिटी को जिस जिस सिस्टम में बांटा गया है, यानी कि जिस जिस पार्ट में बांटा गया है, वो है हमारा ट्रांसमिशन सिस्टम, उसके बाद में डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम एंड लास्ट आता है हमारा यूटिलाइजेशन सिस्टम।
तो हम ये कह सकते हैं, जब हम एक पूरे पावर सिस्टम का एक ब्लॉक डायग्राम बनाएँगे तो हम उसको चार भागों में बांट देंगे। Generating station, transmission system, distribution system and utilization. Generating station वो स्टेशन जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जाता है। उस जनरेट की हुई इलेक्ट्रिसिटी को हमारे तक पहुँचाने के लिए उसको पहले ट्रांसमिट होना पड़ता है। उसको पहले ट्रांसमिट होना पड़ता है, जिसको हम बोलते हैं ट्रांसमिशन सिस्टम। उसके बाद में वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पे पहुँचता है और उसके लास्ट में हम उसका यूटिलाइजेशन करते हैं। अब हमने, मैंने आपको बताया कि हम 11 केवी की जो वोल्टेज होती है वो जनरेट करते हैं। तो क्या होता है, 11 केवी जनरेट करते हैं तो हमें ट्रांसमिशन की आवश्यकता क्यों होती है? अगर हमें 11 केवी की 11 केवी ही चाहिए तो क्या होगा, काफ़ी मैंने बताया लोड सेंटर हमारे जनरेटिंग स्टेशन से काफ़ी दूर होते हैं। तो क्या होता है कि काफ़ी किलोमीटर्स की दूरी होती है, 200 किलोमीटर, 500 किलोमीटर, 400 किलोमीटर। तो उस एरिया को जो कवर करते हैं कंडक्टर्स के थ्रू हमारी इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफ़र होती है, तो कंडक्टर के अंदर आई स्क्वायर लॉसेज होते हैं, कुछ कोरोना लॉस भी होते हैं और अदर टाइप के भी लॉसेज होते हैं। तो हमारा जो रिसीविंग एंड है उसके ऊपर जो हमें वोल्टेज मिलेगी वो हमें 11 केवी से कम मिलेगी। तो हम क्या करते हैं, उन लॉसेज से बचने के लिए हम हमारी जो हमने जो हमने वोल्टेज को क्या किया था, जनरेट किया था 11 केवी की, उसको हम स्टेप अप कर देते हैं थ्रू स्टेप अप ट्रांसफार्मर। तो जनरेटिंग स्टेशन पे हमारे ट्रांसफार्मर्स लगे हुए होते हैं, वो उसको स्टेप अप कर देते हैं और उसको चेंज कर देते हैं 220 के वी, 132 के वी या फिर हम 400 के वी, और अभी हम 765 के वी तक भी हम स्टेप अप करके ट्रांसमिशन कर रहे हैं। उसके बाद में हम जैसे ही उसका उपयोग लेना शुरू कर देंगे तो वो हमारी ट्रांसमिशन से होती हुई पहुंचेगी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम तक। डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से अलग-अलग पार्ट में वो डिवाइड हो जाएगी, यानी कि प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन होता है, एक सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो प्राइमरी में इंडस्ट्रियल वगैरह आ गई जहाँ पे हमें हाई वोल्टेज की ज़रूरत होती है, और सेकेंडरी हमारे घर के यूटिलाइज के लिए हो गई। तो इसी प्रकार पूरे पावर सिस्टम को हमने चार भागों में बांट दिया गया है। इसमें एक नई चीज़ और भी है, प्रोटेक्शन।
स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन जो हमारा कोड 309 की जो बुक है उसमें भी पूरी बुक है हमारी, वो क्या होता है कि हमें, हमने पावर सिस्टम तो बना, बना लिया है जनरेटिंग स्टेशन से लेके यूटिलाइजेशन तक। अब हमें हर मोड पे यानी कि हर पॉइंट टू पॉइंट हमें उस सिस्टम को प्रोटेक्ट भी करना पड़ेगा। कहीं पर भी फॉल्ट आ गया तो हमारा पूरा सिस्टम अनबैलेंस हो जाएगा, जो काफ़ी लॉस है हमारे लिए। तो हम क्या करेंगे, उसको बचने के लिए हम उससे हम प्रोटेक्शन यूज़ में लेते हैं, जो हम हर पॉइंट पे हम प्रोटेक्शन लगाते हैं इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, किसको, पावर सिस्टम को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो सिंपली ब्लॉक डायग्राम को चार भागों में बांट दिया गया है, generating, transmission, distribution and utilization. अब देखिए यहाँ पे भी ये सिंपल सेम ही ब्लॉक डायग्राम है, जनरेटिंग स्टेशन है, ट्रांसमिशन सिस्टम है, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है एंड लोड सेंटर है। नेक्स्ट देखिए पावर सप्लाई सिस्टम का एक आपको डायग्राम दिख रहा होगा, उसमें देखो हमने क्या किया है, जनरेटिंग स्टेशन, यहाँ पे ये जनरेटर्स लिखा हुआ है, यहाँ पे हम जनरेट कर रहे हैं। उसके बाद में हमने जनरेट की, उसके बाद में ये हमारे ट्रांसफार्मर आ गए, इन्होंने क्या किया, स्टेप अप कर दिया और कितना चेंज किया इन्होंने, 132, 220 या फिर 400 केवी तक चेंज कर दिया। उसके बाद में हमने उसको ट्रांसफ़र किया है, फिर हमने उसको ट्रांसफार्मर के द्वारा आगे भेजा है, जिसमें हमने लिखा है सब ट्रांसमिशन लेवल। ट्रांसमिशन लेवल भी दो टाइप का होता है, primary transmission and secondary transmission. अब यहाँ पे क्या लिखा है हमने, प्राइमरी ट्रांसमिशन में लिखा है वेरी लार्ज कंज्यूमर, वो कंज्यूमर जिनको बहुत ज़्यादा वोल्टेज की आवश्यकता होती है, उधर उधर इन्होंने यूज़ में ले ली इसको। उसके बाद में हम इसको वापस एक ट्रांसफार्मर लगाएंगे, स्टेप डाउन करेंगे जो कर देगा इसको 66 केवी में। उसमें भी हमने लिखा है लार्ज कंज्यूमर्स, ऐसे कंज्यूमर्स जिनको 66 केवी की आवश्यकता हो, वो वहाँ से लाइन निकल गई ये वाली। उसके बाद में 66 केवी को डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम तक पहुंचाया जाता है। और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी मैंने आपको बताया था दो टाइप का होता है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। प्राइमरी में हम 66 को चेंज कर देंगे 33 में और 11 केवी में। फिर हम क्या करेंगे, सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन में 11 केवी से 400 वोल्ट में।
मीडियम कंज्यूमर 33 के वी या 11 के we use में ले लेंगे। एंड स्मॉल कंज्यूमर यानी कि हमारे घरों में जो सप्लाई आती है, ये आती है 400 की या फिर 230 वोल्ट की। तो ये था पूरा हमारा पावर सिस्टम जो जनरेटिंग स्टेशन से लेके हमारे घर तक पहुंचती है। तो कैसे कैसे चेंज होती हुई आती है। सबसे पहले स्टेप अप होता है, फिर स्टेप डाउन होता है, फिर स्टेप डाउन होता है। इसी प्रकार इसको हमने चार भागों में बांट दिया गया है। अब हम एक मेन फैक्टर हमारे पास ये आता है कि हम जब ट्रांसमिशन करते हैं तो एसी ट्रांसमिशन कर रहे हैं या डीसी ट्रांसमिशन कर रहे हैं, तो ये हमारे डिपेंड करता है वोल्टेज की रेंज पे। अगर हमारी वोल्टेज 500 केवी तक है तो हम एसी ट्रांसमिशन यूज़ में लेंगे, अगर 500 से ज़्यादा है तो हम डीसी ट्रांसमिशन यूज़ में लेंगे। एसी एंड डीसी में ट्रांसमिशन के भी कुछ डिफरेंस होते हैं, कुछ एडवांटेज डिसएडवांटेज होती हैं। ये हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे कि एसी ट्रांसमिशन होगा तो क्या एडवांटेज होंगी, क्या डिसएडवांटेज होंगी। इसी प्रकार हम डीसी का देखेंगे। आज का हमारा सिंपल ये था कि एक ब्लॉक डायग्राम कैसा होता है पावर सिस्टम का, कौन-कौन से स्टेप में हमने उसको डिवाइड कर रखा है, सबका क्या-क्या काम होता है और पूरे पावर सप्लाई का सिस्टम कैसे स्टेप अप।